हेलो दोस्तों, वीडियो के टाइटल को देख के आप समझ ही गए होंगे कि आज मैं इस, आज हम इस वीडियो में RT-PCR report के बारे में बात करने वाले हैं। दो, दोस्तों, जैसे कि आपको पता है कि हमारे देश में कोरोना के केस लगातार बढ़ते जा रहे हैं और उसको रोकने के लिए हमारी भारत सरकार लगातार कोशिश कर रही है, बट कोरोना के केसेस बढ़ने के साथ साथ RT-PCR report की डिमांड भी बढ़ गई है, जिसको लेके लोगों में कन्फ्यूजन रहता है कि उनकी रिपोर्ट पॉजिटिव है कि नेगेटिव। तो आज हम इस वीडियो में यही बात करने वाले हैं कि आप अपनी RT-PCR report कैसे पढ़ सकते हैं और उस रिपोर्ट में जो CT Value होती है वो क्या होती है। तो चलिए जानते हैं CT Value क्या होती है। दोस्तों, CT Value जो होती है उसका फुल फॉर्म होता है साइक्लिंग थ्रेशोल्ड। और दोस्तों, जब आपका सैंपल लिया जाता है और सैंपल लेके उसको पीसीआर में डालते हैं तो उसको हम एम्पलीफाई करते हैं और एम्पलीफाई करने के बाद उसका जो नंबर ऑफ़ साइकिल जितनी लगती हैं आपके सैंपल में कोरोना वायरस को डिटेक्ट करने के लिए नंबर ऑफ़ साइकिल की ज़रूरत लगती है, उसको बोलते हैं हम उसका थ्रेशोल्ड। भारत हमारे जो भारत सरकार है उसका Indian counselling of medical research द्वारा इसको इसका जो सीटी की वैल्यू है वो जो या कट ऑफ आप बोल सकते हैं उसको फिक्स किया हुआ है थर्टी फाइव। बट बीच में महाराष्ट्र में बढ़ते कोरोना केस के कारण महाराष्ट्र सरकार ने हमारे आई आई सी एम आर से रिक्वेस्ट की थी कि इसका जो कट ऑफ है वो ट्वेंटी फोर कर दें, बट बाद में जो है उसको खारिज कर दिया गया और उसने ये रीज़न दिया कि ट्वेंटी फोर से लोगों बहुत से लोगों को कन्फ्यूजन रहेगा और ऐसे बहुत से पेशेंट होंगे जो जो है पॉजिटिव होने के बाद भी निगेटिव आ जाएंगे, तो इसको फिर बाद में खारिज कर दिया गया था। दोस्तों, आप जैसे आपकी अगर रिपोर्ट आती है और उसमें आप, आप, आप कैसे पता करेंगे CT Value से कि आपकी रिपोर्ट पॉजिटिव है या निगेटिव है। तो दोस्तों, अगर आप आ, आ, टेस्ट कराते हैं और उसमें आपकी जो CT Value है अगर वो थर्टी फाइव से कम है, हाँ थर्टी फाइव से अगर कम है तो आपको जो आप बोल सकते हैं कि आप जो है पॉजिट कोरोना पॉजिटिव हैं, मतलब आपको वो संक्रमण है। और अगर आप टेस्ट कराते हैं और टेस्ट कराने के दौरान आपका CT Value अगर थर्टी फाइव से ज़्यादा है तो आप बोलेंगे कि आपका जो रिपोर्ट है वो निगेटिव है और आप उससे समझ जाएंगे कि आपकी जो रिपोर्ट है वो निगेटिव है। दोस्तों, और इसको और अच्छे से समझने के लिए चलिए ग्राफ पर चलते हैं। इस ग्राफ से आप समझ सकते हैं कि ये हमारा एक ग्राफ है, एम्पलीफाई प्लॉट है। इसमें देखिए नीचे आपको ये नंबर ऑफ साइकिल दिख रही हैं और इसका जो हमने जैसे कि हमने बात किया था कि जो कट ऑफ है वो थर्टी फाइव है। तो जब हम और ये आपको जो डॉटेड लाइन दिख रही है ये आपका थ्रेशोल्ड की कट ऑफ लाइन है। तो जब हम इसको सिंप्लीफाई करते हैं, एम्पलीफाई करते हैं और आपका सैंपल की जो लाइन है अगर वो थर्टी फाइव साइकिल्स से पहले ही क्रॉस कर जाए या थर्टी फाइव से जस्ट पहले अगर ये क्रॉस कर जाती है इस लाइन को, तो आप बोलेंगे कि ये आपकी रिपोर्ट जो है पॉजिटिव है। अगर ये क्रॉस लाइन को क्रॉस नहीं करती है और इसके नीचे ही रहती है तो हम बोलेंगे कि ये निगेटिव निगेटिव है। चलिए इसको और अच्छे से समझने के लिए इस ग्राफ पे आते हैं। मान लीजिए आपने दो तीन लोगों का सैंपल लिया और उसको आपने एम्पलीफाई किया और एम्पलीफाई करने के बाद अगर किसी इंसान की जो जो लाइन है, अगर ये थ्रेशोल्ड लाइन को 35 से पहले ही क्रॉस कर गई तो वो जो है पॉजिटिव कहलाएगा। और कोई किसी इंसान की अगर रिपोर्ट जो लाइन है ये अगर 35 के बाद भी 35 से के बाद भी और 40, यहाँ देखिए आपको 35 दिख रहा है और यहाँ पे आपको 40 दिख रहा है, अगर 40 साइकिल पे भी वो अगर उसको क्रॉस नहीं कर रहा है, मतलब 35 से साइकिल से भी ज़्यादा एम्पलीफाई करने के बाद भी अगर वो उसको क्रॉस नहीं कर रहा है तो हम उसको बोलेंगे निगेटिव है। अगर उसके आसपास भी है 35 से क्रॉस करने के बाद अगर उसको क्रॉस करता है तो भी हम उसको निगेटिव बोलेंगे। अगर 35 साइकिल क्रॉस करने के बाद अगर साइकिल के बाद अगर वो उसको क्रॉस करता है तो अभी वो निगेटिव है, और अगर वो उसको क्रॉस नहीं करता है जो हमारी थ्रेश लाइन को तो अभी वो निगेटिव है। तो आपको I hope आपको मेरी ये नॉलेज समझ में आ गई होगी। मगर दोस्तों CT Value को आपकी बीमारी की गंभीरता से कोई संबंध नहीं है। हमारे आप देख रहे होंगे बहुत से ऐसे पेशेंट हैं जिनकी जो CT Value है वो कम होने के कारण और पॉजिटिव होने के के बाद भी वो ठीक होकर घर वापस जा रहे हैं। तो इससे आपका आपका सिर्फ आप पॉजिटिव है या नेगेटिव है ये पता चलता है, आपकी जो बीमारी है उसकी गंभीरता के बारे में पता नहीं चलता है और उससे इतना घबराने की बात नहीं है। I hope आपको मेरी ये जानकारी अच्छी लगी होगी। Thank you so much.